Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं अपने टिप्स के वीडियो लेके आ चुकी हूँ। तो मेरी पहली टिप्स जो है वो कंबल धोने को लेकर है। फ्रेंड्स, हम बिना पानी के भी कंबल को काफ़ी अच्छी तरह से साफ़ कर सकते हैं। तो बिना पानी के हम कंबल को किस तरह से साफ़ करें, ये टिप जानने के लिए वीडियो पर बने रहें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। फ्रेंड्स, सर्दी के दिन में क्या होता है कि मोज़ा हम कुछ ज़्यादा ही इस्तेमाल करते हैं और उन्हें धुलने के बाद रखने में काफ़ी दिक्कत होती है और पेयर गुम हो जाता है। तो उसे हम किस तरह से स्टोर करें कि मोज़ा ढूंढने में दिक्कत ना हो। फ्रेंड्स, हम अक्सर चना दाल वगैरह लाते हैं, उसे कीड़े से बचाने के लिए क्या करें। फ्रेंड्स, हम जब भी बाहर जाते हैं तो पर्स में हम ढेर सारे सामान रख लेते हैं, साथ में चाबी वगैरह भी रख लेते हैं, और जब वापस आते हैं तो चाबी ढूंढने में हमें काफ़ी परेशानी होती है। तो चाबी को आसानी से किस तरह से हम अरेंज करें, ऐसे ही टिप्स जानने के लिए वीडियो पर बने रहें। तो फ्रेंड्स, पहली टिप जो है वो मेरी सॉक्स को लेकर है। सर्दियों के दिन में हम ज़्यादा सॉक्स पहन के रखते हैं और घर में सभी के दो तीन पेयर सॉक्स होते हैं। धुलने के बाद उसे रखने में या ढूंढने में काफ़ी परेशानी होती है। तो उससे बचने के लिए मैंने यहाँ एक टिप शेयर किया है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि एक सॉक्स को हम अच्छी तरह से रोल कर लेंगे, फिर उस सॉक्स को हम दूसरे सॉक्स में रोल करके इस तरह से मोड़ कर उसे रख देंगे, जिससे कि दोनों सॉक्स एक जगह ही हमें मिल जाएगी। तो इसी तरह से हम सारे सॉक्स को मोड़ लेंगे। जिस तरफ हमारी उंगलियां होती है उस तरफ से हम रोल करना शुरू करेंगे और जिधर से हम पैर को सॉक्स में डालते हैं उस जगह को हम उल्टा फोल्ड कर देंगे, जिससे कि सॉक्स सिक्योर हो जाएगा। इसे आप कहीं भी रख सकते हैं और आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा दूसरा पेयर। तो I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी और जब भी आपको इस्तेमाल करना हो इसे निकाल कर आप आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं और धुलने के बाद फिर इसे हम इसी तरह से मोड़ कर रख सकते हैं। आप इसे बैग में रख सकते हैं, डब्बे में रख सकते हैं या कहीं भी आप रख सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरी अगली टिप जो है वह इस तरह के वुडन फर्नीचर को लेकर है। फ्रेंड्स, हम किचन में अक्सर इस तरह के वुडन फर्नीचर इस्तेमाल करते हैं और इस पर हमें हम अगर कोई गर्म चीज़ रख देते हैं तो क्या होता है कि उसकी गर्मी के कारण नीचे से वो माइका छोड़ने लगता है। तो उससे बचने के लिए हम इस तरह का स्टैंड इस्तेमाल करेंगे। इस तरह के स्टैंड पर रखने से क्या होगा कि डायरेक्ट सरफेस गर्म नहीं होगा, जिससे सनमाइका का जो भी गोंद गम होता है वो नहीं निकलेगा। अगर आपके पास इस तरह का स्टैंड ना हो तो इस तरह की बड़ी प्लेट के ऊपर इसे रखें, जिससे कि हीट डायरेक्ट आपके फर्नीचर पर नहीं लगेगा। तो I hope आपको ये टिप पसंद आई होगी। तो इसी के साथ मैं अपने अगले टिप की ओर बढ़ती हूँ। मेरी अगली टिप जो है वो अनाज को लेकर है। फ्रेंड्स, हम दाल चना किलो या हाफ किलो ऐसे लेके आते हैं। डेली तो हम सारा यूज़ नहीं करते, इसे हम कंटेनर में रख देते हैं, लेकिन क्या होता है कि कभी कभार इसमें कीड़े लग जाते हैं। तो इसे कीड़े से बचाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसे हम थाली में रख लेंगे और थाली में रखने के बाद उसमें हम सरसों का तेल लगभग एक चम्मच डाल देंगे। आप तेल अपने दाल या चने के अमाउंट के अकॉर्डिंग रखें। अगर ज़्यादा दाल हो तो थोड़ा ज़्यादा रखें। बस इतना तेल डालना है कि जब उसे हम हाथों से इस तरह से मिक्स करेंगे तो दाल या चने के ऊपर एक कोटिंग बन जाए। उसके बाद आप इसे धूप में सुखा दें, अगर आपके यहाँ धूप आती हो तो। उसके बाद इसे आप कंटेनर में रखेंगे तो इसमें काफ़ी दिन तक कीड़े नहीं लगेंगे। तो इस तरह से आप चना, मटर, काबुली चना, सभी तरह के दाल को ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और उसमें कीड़े नहीं लगेंगे। आप ये ट्रिक अपना कर देखें, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। फ्रेंड्स, मेरी अगली टिप जो है वह पर्स को लेकर है। जब भी हम घर से बाहर जाते हैं तो हम इस तरह का बड़ा पाउच या पर्स इस्तेमाल करते हैं। पाउच में हम फ़ोन, चार्जर, हैंकी, पैसे, मोबाइल के साथ साथ चाबी भी रख देते हैं। और जब भी हमें कुछ निकालना होता है तो सामान इधर उधर गिरता है, या हम जब भी वापस आते हैं और चाबी ढूंढने में हमें काफ़ी परेशानी होती है। तो इस परेशानी से बचने के लिए मैं एक टिप शेयर कर रही हूँ। इसके लिए हम लेंगे एक सेप्टिक पिन। सेप्टिक पिन लेकर हम क्या करेंगे कि पर्स के अंदर जहाँ भी जिप लगाने का जगह हो, अगर जिप में होल हो तो उसमें आप फंसा दें, या जिप के ऊपर इस जगह पर होल रहता है, इस जगह हम सेप्टिक पिन को लगा देंगे और इसी में हम चाबी को लगाकर सेप्टिक पिन बंद कर देंगे। इससे क्या होगा कि जब भी आपको चाबी निकालना हो तो आप काफ़ी आसानी से चाबी निकाल सकते हैं और कोई भी सामान गिरेगा नहीं। I hope आपको ये टिप भी पसंद आई होगी। इसी के साथ मैं अपने अगली टिप की ओर बढ़ती हूँ। फ्रेंड्स, मेरी अगली टिप जो है वो कंबल साफ़ करने को लेकर है। कंबल काफ़ी भारी भरकम होता है और उसे धो के सुखाना काफ़ी टफ काम होता है। धोना भी दिक्कत होता है और सुखाने में अगर धूप नहीं निकली हो तो कंबल सूखता नहीं है। तो आज मैं बिना पानी के कंबल धोने की एक टिप शेयर करने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने क्या किया है कि बेकिंग पाउडर लिया है, जिसे हम खाना में इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने यहाँ बेकिंग पाउडर लिया है, इसका एक चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है। इसके साथ ही मैंने इसमें बेकिंग पाउडर के ही अमाउंट में टैल्कम पाउडर ले लिया है। आप बेकिंग पाउडर और टैल्कम पाउडर कंबल के लंबाई चौड़ाई के अकॉर्डिंग लीजिए। मैं बस दिखाने के लिए कर रही हूँ तो मैं थोड़ा सा ही ले रही हूँ। इसके बाद हम क्या करेंगे कि बेकिंग पाउडर और टैल्कम पाउडर को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसके बाद आप कोई स्ट्रेनर ले सकते हैं। मैंने यहाँ एक चलनी लिया है, क्योंकि स्ट्रेनर में चाय हमेशा छानने से क्या होता है कि चलनी से गिरती नहीं है। तो मैंने यहाँ बेकिंग पाउडर और और टैल्कम पाउडर के मिक्सचर को कंबल पर चारों ओर फैला दिया है। फैलाने के बाद क्या करेंगे कि इसे हम लगभग दस मिनट के लिए छोड़ देंगे, ताकि ये इसमें के बैक्टीरिया को किल करे और बदबू को भी हटाए। दस से पंद्रह मिनट के बाद इसे हम क्या करेंगे कि कपड़े धोने वाले ब्रश से झाड़ देंगे, ताकि बेकिंग पाउडर और पाउडर निकल जाए। फ्रेंड्स, ये करने के लिए कंबल को आप बेड के ऊपर डालें। बेड के ऊपर कोई आप पुराना बेडशीट डाल दें, उसी पर करें, क्योंकि नीचे करने से क्या होगा कि नीचे की गंदगी भी कंबल पर लग लग जाएगी। तो इस तरह से हम कंबल पर डाले हुए बेकिंग पाउडर और टैल्कम पाउडर को झाड़ देंगे। इसके बाद इसे हम धोने के लिए क्या करेंगे कि इसमें स्मेल निकले और थोड़ी गंदगी भी साफ हो, तो एक बाउल लेंगे। बाउल में मैंने यहाँ लगभग दो गिलास पानी लिया है। पानी लेने के बाद उसमें मैंने इजी डाल दिया है। अगर आपके पास इजी ना हो तो आप कोई भी शैम्पू डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें डेटॉल डाल दिया है ताकि कंबल जर्म फ्री भी हो सके। तो डेटॉल और इजी डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से घोल लेंगे। घोलने के बाद हम क्या करेंगे, कोई भी पुराना कपड़ा साफ या कोई हैंकी लेंगे, हैंकी को इसमें डुबोकर अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे। उसे निचोड़ने के बाद हम क्या करेंगे, हैंकी को फैला देंगे। फैलाने के बाद आप किसी भी प्लेट, थाली या इस तरह का ढक्कन, मेरे पास इस तरह का ढक्कन था तो उसमें मैंने इसे इस तरह से पकड़ लिया है। इस तरह से होल्ड करके इसे कंबल पर पोंछना काफ़ी आसान हो जाता है। तो इस तरह से हम पोंछ लेंगे। इस तरह से हम कपड़े को बार बार गीला करके निचोड़ कर पूरे कंबल को साफ़ कर लेंगे। इससे क्या होगा कि कंबल पर जो भी धूल, गंदगी और बेकिंग पाउडर होगा वो उस पर चिपक कर निकल जाएगा। इसके बाद हम क्या करेंगे कि इसे कंबल को उल्टा पलटा करके चारों तरफ से अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। साफ़ करने के बाद हम क्या करेंगे कि फ़ैन ऑन करके इसे सूखने के लिए छोड़ देंगे। अगर धूप निकल रहा हो तो आप कंबल को धूप में भी डाल सकते हैं। धूप में डालने से जो भी हल्की फुल्की इसमें मॉइस्चर मॉइस्चर होगा वो निकल जाएगा। और धूप ना हो तो आप फ़ैन ऑन करके इसे फ़ैन के नीचे छोड़ दें, आपका कंबल जर्म फ्री हो जाएगा। काफ़ी लोगों को क्या होता है कि डेटॉल का स्मेल पसंद नहीं आता है, तो डेटॉल के स्मेल को निकालने के लिए मैंने यहाँ क्या किया है कि गुलाब जल लिया है और एक स्प्रे बॉटल लिया है। गुलाब जल को मैंने स्प्रे बॉटल में डाल दिया है। आप चाहे तो इसमें पानी भी मिक्स कर सकते हैं। उसके बाद स्प्रे बॉटल से गुलाब जल को हम सारे कंबल पर स्प्रे कर देंगे। उसके बाद इसे पंखे के नीचे सूखने दें, या अगर धूप निकल रही हो तो आप कंबल को धूप में भी डाल सकते हैं।